हाई फ्रेंज वेलकम टू मैं चैनल रेस्लिंग बात्षा मैं हूँ यश्ट तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे स्मैकडाउन लाइफ के शेन मेक्मैन और जिंदर महाल के सेग्मेंट के बारे में दोस्तों ठीक ठाक स्मैकडाउन हमें देखने मिला आज ये शो कीक ओफ ह शेन मेक्मैन से शर्वायकवर्स एब direct पर वेय där law i supreme चैनल अनदर सच करते हैं और मैंने सी कहिए यंग एज में की फाइट में पहले पंच मारो वो फिर कAdἀमन को मौन करते हैं और कहते हैं कि अन्डर साल्राइ पर तबी सामी जेन आते हैं और शेन मेक्मैन के Նठीक के बारे में कहते हैं और टॉंट मारते हैं पर सैमी शेमलेस की तरह कहते हैं कि अगर तुम शेन एधा कमपेडिटर हो तो मैं तुम्हें एक सेकेंड में हर्ट करूंगा मुझे और केविन ओवन्स को सर्वाइवर सीरीज के लिए स्मैकडाउन टीम का पार्ड बनना है शेन कहत इंवर रिस्पॉंड करेंगे पॉल हेमन और ब्रॉक लेस्नर को सिंग ब्रदर्स पॉल हेमन को dispers करते हैं एंट्रेंज की ताइप और जिंदर माल फिर अपने जंबर्धर्दसzaesters और रिंग की तरफ बढ़ते हैं फैन्स USA चैन्ट करती हैं और फिर जिंदर माहा कहते है कि मैंने WWE टाइटल की importance बढ़ाई है वो आगे कहते है कि एक होते है सच कहने वाले और एक होते है जूट कहने वाले और Paul Heyman जूटे है फिर हमें Paul Heyman और Brock Lesnar वाला प्रोमो दिखाये जाता है RAW वाला जहां वो जिंदर महाल और स्रिंग ब्रदर्स का मज़ा कोड़ात है जिंदर फिर पॉल Heyman को कार सेल्समेन कहते है और कहते है कि उन्होंने नीचे से शुरुवात की अपने करियर की और अब वो सबसे पावरफुल मैन है WWE में जिंदर आगे कहते है कि Heyman सही है मैं इक्वल नई हूँ Lesnar से मैं उसके लिए फिटिंग नहीं हूँ बलकि मैं Lesnar के लिए वर्स नाइटमेर हूँ मैं सबको प्रूफ करूँगा Survivor सीरीज में क्यों कि Modern Day महराजा एरा बस शुरू हुआ है पर आज मेरा भाई सुनिल सिंग फेस करेगा AJ Styles को तबी AJ Styles की Entry होती है फिर रेफरी कहते है जिंदर महाल से कि तुम रिंग के आसपास नहीं रहोगे और फिर AJ सुनिल सिंग को एक क्विक मैच में हरा देते है AJ सब्मिट कराते है सुनिल सिंग को काफ क्रॉशर से तो दोस्तो में इवेंट होती है करने की कौन होगा फर्स मेंबर टीम स्मेंग डाउन का रेंडी ओर्टन वर्सिस सैमी जेन अच्छा मैच होता है रेंडी ओर्टन मुरी तरह से डॉमिनेट करते है सैमी जेन को आगे बैक एंड फोर्थ एक्षना में देखने मिलता है तभी केविन ओर्स आते है और डिस्ट्रेक्ट करने की कोशिश करते है रेंडी ओर्टन को फिर ओर्टन उनको डी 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 देने जाते है पर तभी सैमी जेन उनको रोल अप करते है पिन करने के लिए पर सिर्फ टू काउंटी होते है तो दोस्तो आज नहीं हुँआ रावा टीम का स्माइकडाउन पर इंवेड क्यूंकि अगर आज करते तो बड़ा प्रेडिक्टेबल होता था इसलिए वो नेक्स्ट विक करेंगे तो दोस्तो कैसा लगा आपको ये सेगमेंट समें कमेंट सेक्शन में बताइए So guys, please, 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 like, comment, share and subscribe to our channel Wrestling Matcha, peace out.